ये बाग मित्र इस बात का पूरा ध्यान रखते हैं कि बागों और इंसानों के बीच टकराव के स्थिति ना बने। देश के अलग-अलग हिस्सों में इस तरह के कई प्रयास जारी है। मैंने यहां कुछी प्रयासों की चर्चा की हैं लेकिन मुझे खुशी है कि जन भागीदारी बागों के सवरक्षन में बहुत काम आ रही है। ऐसे प्रयासों की वज़त से ही भारत में बागों की आबादी हर साल बढ़ रही है। आपको यह जानकर खुशी और गर्व का अनुवव होगा कि दुनिया भर में जितने बाग है उनमें से सत्तर प्रतिशत बाग हमारे देश में है। सोचिए सत्तर प्रतिशत बाग तभी तो हमारे देश के अलग-अलग हिस्सों में कई टाइगर सेंचूरी है। साथियों बाग बढ़ने के साथ साथ हमारे देश में वनक्षेत्र भी तेजी से बढ़ रहा है। इसमें भी सामुदाइक प्रयासों से बड़ी सफलता मिल रही है। पिछले मन की बात कारकम में आप से एक पेड मा के नाम कारकम की चर्चा की थी। मुझे खुशी है कि देश के अलग-अलग हिस्सों में बड़ी संख्या में लोग इस अभ्यान से जूड रहे हैं। अभी कुछ दिन पहले स्वच्छता के लिए प्रसिद इंदोर में एक शांदार कारकम हुआ। यहां एक पेड मा के नाम कारकम के दोरान एक ही दिन में दो लाग से ज़्यादा पौधे लगाए गए। अपनी मा के नाम पर पेड लगाने के इस अभ्यान से आप भी जुरूर जुड़े ही। और सेल्फी लेकर सोशल मीडिया पर भी पोस्ट करें। इस अभ्यान से जुड़कर आपको अपनी मा और धर्ती मा दोनों के लिए कुछ स्पेशल कर पाने का एसास होगा। मेरे पहरे देश वास्यों पंदरा अगस का दीन अब दूर नहीं है। और अब तो पंदरा अगस के साथ एक और अभ्यान जुड़ गया है। हर घर तिरंगा अभ्यान। पिछले कुछ वर्सों से तो पूरे देश में हर घर तिरंगा अभ्यान के लिए सबका जोश हाई रहता है। गरीब हो, अमीर हो, छोटा घर हो, बड़ा घर हो, हर कोई तिरंगा लहरा कर गर्व का अनुभाव करता है। तिरंगे के साथ सेलफी लेकर सोशल मीडिया पर पोस्ट करने का क्रेज भी दिखता है। आपने गौर किया होगा, जब कॉलोनी और सोसाइटी के एक एक घर पर तिरंगा लहराता है, तो देखते ही देखते दूसरे घरों पर भी तिरंगा दिखने लगता है। यानि हर गर तिरंगा अभ्यान तिरंगे की शान में एक यूनिक फेस्टिवल बन चुका है। इसे लेकर अब तो तरह तरह के इनोवेशन भी होने लगे हैं। पहले की तरह इस साल भी आप हर गर तिरंगा डॉट कॉम पर तिरंगे के साथ अपनी सेलफी जरूर अपलोड करेंगे। और मैं आपको एक और बात याद दिलाना चाहता हूँ। हर साल पंदरा अगत से पहले आप मुझे अपने धेर सारे सुझाव बेजते हैं। आप इस साल भी मुझे अपने सुझाव जरूर भीजिये। आप माय गौ या नमो एप पर भी अपने सुझाव बेज सकते हैं। मैं जादा से जादा सुझावों को पंदरा अगत के सम्मुधन में कवर करने की कोशिश करूँगा। मेरे पहरे देश्वास्चियों मन की बात के इस एपिसोड में आप से जुड़कर बहुत अच्छा लगा। अगली बार फिर मिलेंगे देश की नई उप्रब्दियों के साथ जन भागिदार के नए प्रयासों के साथ आप मन की बात के लिए अपने सुझाव जुरूर भेजते रहें। आने वाले समय में अनेक परव भी आ रहे हैं। आपको सभी परवों की धेर सारी शुब कामना है। आप अपने परिवार के साथ मिलकर त्योहारों का आनन उठाएं। देश के लिए कुछ न कुछ नया करने की उर्जा निरंतर बनाए रखें। बहुत भनवाद। तो प्रदान मंद्र नरेंद्र मोधी मन की बात कर रहे थे एक सो बारवा अपिसोड जिसमें नोंने कई मातों पूर्ण बाते कहीं। वाले समय में कई तेवहार हैं, तेवहारों की तैयारी उसकी शुब काम नाएं। और साथी 15 अगस्त को लेकर भी प्रदान मंद्र ने खास्त मैसे दिया। और चरिक खबरों में आगे बढ़ते और बात करते हैं उत्तर परदेश की, क्योंकि उत्तर परदेश में हम लगातार देख रहे हैं कि अवैत निर्भान की खिलाफ योगी सरकार लगातार एक्शन मोट में नज़रा आ रहे, खबर सामने आई है बनारस से जहापर दो होटल क्यों पर बड़ी कारवाई की गई, क्यों ये कारवाई की गई, और आखे, क्या कारवाई की गई है आपको इस रिपोर्ट के जरिय बताते हैं लाल इमारत पर चलता पीला पंजा, भारी पुलिस फोर्स और मौके पर मौजूद विकास प्राधिकरण के अधिकारी ये तस्पीरे हैं वारा नसी की जहां अवैद बने दो होटलों पर बुल्डोजर आक्शन देखने को मिला दोनों ही होटेल ग्रीन वेल्ट में बने थे, जिनको अब वीडिये की आदेश में धुस्त किया जा रहा है दरसल शनिवार को बनारस कोटियर होटेल रिवर पैलेस पर कारवाई के लिए वीडिये की अधिकारी बुद्विहार कॉलिनी पहुंचे जहां पुलिस ने पहले होटेल खाली कराया और फिर बुल्डोजर का आक्शन शुरू हुआ दोनों होटेल पांच मंजिला हैं जिसमें कुल नब्बे कमरे है जानकारी देते हुए वीडिये के उपा धेक्श पुलकित गर्ग ने बताया कि दोनों होटेल वरुना नदी के 50 मीटर के दायरे में हैं होटेल मालिकों ने कई प्लॉट मिला कर दो होटेल बना लिए वीडिये से इसके लिए कोई मंजूरी नहीं ली गई जब धोस्तिकरन का आदेश जारी हुआ तो होटेल मालिकों ने कमिशनर के पास अपील की फिर मामला प्रशासन और कोट में गया कोट ने कहा कि प्रशासन फैसला करेगा इसके राद प्रशासन ने मामले को खारिच कर दिया बाद में 2017-2018 में भी होटेल मालिकों ने धुस्तिकरन की कारवाई को रोका तो होटेल मालिकों के खलाब फ़फाया दज़ की गई पिछले हब्ते भी होटेल खाली करने का नोटिस दिया लेकिन इन्होंने नहीं माना जिस समय इन्होंने नक्षा पास कराया तो मातर जी प्लस टू का अवास यह नक्षा पास कराया था वो भी प्लोट संक्या 20 में उसके अलावा इन्होंने पांच प्लोट को एकट्टे कंबाइन कर लिया और 2019 में ही इनका फिर से खारेज हो गया शासन से भी हाना कि शनिवार को शुरू ही कारवाई आज भी जारी रहेगी लेकिन परीजनों का आरोफ है कि आन अनपानन में बुल्डोजर कारवाई की गई तो वहीं वीजे की अधिकारियों का कहना है कि पहले भी कारवाई की कोशिश की गई थी लेकिन होटेल मालिक अपने परिवार को आके करके बचने की कोशिश करते रहे हैं बीरो रिपोर्ट रिपाब्लिक भारत दिल्ली हाथ से घुचिंग में जो बड़ा हाथ सा हुआ है उससे जुड़ी बड़ी अड़्ट आपको बतारहे हैं रावक आई-एस कोचिंग का कॉडिनेटर